हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो देखो, आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं बीआरएस का एक्सरसाइज। और आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि एक्सरसाइज में ना टोटल नौ क्वेश्चंस दिए गए हैं, जिनमें से इस लेक्चर में हम लोग कितने क्वेश्चंस देखने वाले हैं, तो यहाँ पर बस हम लोग पाँच क्वेश्चंस देखेंगे। फिर जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं उनको हम लोग सॉल्व करेंगे कहाँ पर, लेक्चर नंबर फोर्टीन में। ठीक है, ये कौन सा है, ये है लेक्चर नंबर थर्टीन। इसके पहले हमारे ट्वेल्व लेक्चर्स हो चुके हैं, तो अगर आप सभी लोगों ने पिछले लेक्चर्स को नहीं देखा है तो जरूर आप देख लीजिएगा प्लेलिस्ट में जाकर के, ठीक है ना। क्योंकि देखो, मैंने आप लोगों को बताया है कि आप डायरेक्टली एक्सरसाइज के क्वेश्चन सॉल्व करने मत आओ। सबसे पहले आप ना कोई भी लेसन शुरू कर रहे हो तो उसका बेसिक समझो, फिर प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करो और फिर आना एक्सरसाइज के क्वेश्चन देखने के लिए। आप देखिएगा, अगर आप पिछली सारी चीज़ें करके यहाँ पर आओगे ना तो आपको सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली समझ में आएंगी, जैसे कि वन वर्ड या फिर ट्रू और फॉल्स, आप इजीली उनको सॉल्व कर पाओगे। इसीलिए मेरा सजेशन यही है, इलेवेंथ में भी आप यही स्ट्रेटेजी फॉलो करो और ट्वेल्थ में भी यही करना, ठीक है। तो चलो देखते हैं, शुरू करते हैं। आ जाइए यहाँ पर, ये लीजिए, ये चैप्टर को हम शुरू कर रहे हैं, bank reconciliation चैप्टर, जिसका हम एक्सरसाइज देखने वाले हैं। तो एक एक करके सारे क्वेश्चंस मैं एक्सप्लेन करूंगी, चिंता वाली कोई बात नहीं है, बस आप आराम से समझते जाओ, ठीक है। वैसे अगर आप सभी लोगों ने प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया होगा तो आधे से ज़्यादा, मतलब आधे से क्या, नब्बे प्रतिशत क्वेश्चन के आंसर आप खुद से ही दे पाओगे, ठीक है। तो आप देखते हैं, यहाँ पर हम देखेंगे question number one, answer in one sentence. एक सेंटेंस में आप सभी लोगों को आंसर बताना है। तो your first question is, who prepares a bank passbook. मुझे ज़रा बताएंगे कि जो बैंक पासबुक है इसको कौन प्रिपेयर करता है भाई? बैंक का पासबुक तो बैंक ही प्रिपेयर करेगा ना। तो देखो यहाँ पे आंसर लिखा है कि bank passbook is prepared by bank only, है ना। इसको बिजनेसमैन थोड़े ना मतलब बनाएगा, बिजनेसमैन क्या बनाता है, वो तो कैश बुक बनाता है, राइट। यस, तो ये क्या होता है, ये बैंक पासबुक होता क्या है, विच इज नथिंग, ये ज़्यादा कुछ नहीं होता, लेकिन ये होता क्या है, बट अ कॉपी और extract of ledger account of account holder appearing in the bank ledger. समझ में बात आई। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, क्या दिया है, what is pay in slip. अब बताइए पे इन स्लिप क्या होता है स्टूडेंट। याद है आप लोगों को, मैंने स्टार्टिंग में ही आप लोगों को बताया था कि पे इन स्लिप क्या होता है। जैसे अगर हमें बैंक में पैसे डिपॉजिट करने हैं तो वो जो पे इन स्लिप होता है ना उसको हम फिल करते हैं, राइट, भरते हैं और फिर वो पैसे या फिर चेक जो डिपॉजिट करने रहते हैं वो हम करते हैं, राइट, है ना। तो देखो यहाँ पे वही है कि when the account holder deposit cheque और cash into his bank account, a slip is filled by him which is known as pay in slip and also called deposit slip, ठीक है, इसको डिपॉजिट स्लिप भी कहा जाता है, राइट। समझ में आ गया, it's very easy I think. चलो, what is a bank overdraft. Bank overdraft क्या होता है जानते हैं आप लोग? वैसे तो मैंने मतलब कई बार एक्सप्लेन किया है, पर एक बार फिर से सुन लो। ये बैंक ओवरड्राफ्ट का मतलब क्या होता है कि अगर हम बैंक में जितने हमारे पैसे जमा है उससे एक्स्ट्रा अमाउंट को विड्रॉ कर लेते हैं, that is called a bank overdraft, है ना। हमने एक्स्ट्रा मनी को बैंक से निकाल लिया तो वो आपका बैंक ओवरड्राफ्ट है। लाओ यहाँ पे इसका आंसर हम देख लेते हैं, ठीक है जी।
देखिए थोड़ा सा इसको ऊपर ले लेते हैं। क्या लिखा है इसमें देखो, The amount withdrawn by the current account holder in excess of the balance in his current account up to a predetermined limit decided by the bank on the basis of pre-decided conditions is known as bank overdraft। ठीक है, तो ये है इसका आंसर। पर अगर आप इसको शॉर्ट में समझना चाहते हो, मतलब आपको इतना बड़ा आंसर नहीं लिखना, आपको छोटा सा समझना है, तो बस यहाँ तक लिखोगे तो भी चलेगा। The amount withdrawn by the current, देखो याद रखना ये जो ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी है ना, ये किसको प्रोवाइड किया जाता है, करंट अकाउंट होल्डर, यानी कि जो बिजनेसमैन होते हैं ना उन्हीं को ये प्रोवाइड किया जाता है। ठीक है, तो करंट अकाउंट होल्डर क्या करता है, जब एक्सेस अमाउंट अपने करंट अकाउंट में से निकाल लेता है, विड्रॉ कर, कर लेता है, तो वही आपका क्या होता है, बैंक ओवरड्राफ्ट नाम से जाना जाता है। ठीक है जी, next, what is withdrawal slip, है ना, विड्रॉवल स्लिप क्या होता है, सिंपल है। देखो विड्रॉ का मतलब क्या होता है, निकालना। तो जब हम पैसे निकालने के लिए जिस स्लिप को फिल करते हैं, देखो जब आपको पैसे विड्रॉ करने हैं ना, तो वहाँ पे भी एक आपको पूरा एक स्लिप मिलता है जैसे आपको भरना होता है। ठीक है, तो उसी को क्या कहा जाता है, विड्रॉल स्लिप कहा जाता है। ठीक है ना, तो देखो यहाँ पे हम इसका उत्तर देख लेते हैं। इसका आंसर क्या लिखा है कि अ फॉर्म और slip which is to be filled for withdrawing money from the bank is known as withdrawal slip। ठीक है जी, क्लियर। नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि who sends the bank statement। बताओ भाई, बैंक स्टेटमेंट को कौन सेंड करता है? अरे सिंपल सी बात है, बैंक स्टेटमेंट को तो बैंक ही भेजेगा ना। तो देख लो ये है इसका उत्तर कि bank statement is issued by the bank to the current account holder, यानी बैंक स्टेटमेंट जो है वो बैंक के द्वारा करंट अकाउंट होल्डर को दिया जाता है। ठीक है, अब देखो कोई ये कमेंट मत करना कि बीच में खड़े हो गए हो, हमें तो दिखाई नहीं दे रहा। अरे इसकी पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी, कहाँ पर मिलेगी पीडीएफ आप जरा देख लो इधर। मैंने वैसे तो मैं आप सभी लोगों को बताती हूँ, एक बार फिर से सुन लो। ये पीडीएफ आप लोगों को हमारे टेलीग्राम चैनल में भी मिल जाएगा या फिर जो हमारा एसके क्लास ऐप है यहाँ पर भी मिल जाएगा, तो चिंता वाली कोई बात नहीं। हर मतलब जो भी चीज़ें मैं आपको पढ़ाती हूँ ना उसकी नोट्स बना करके मैं अपने टेलीग्राम चैनल और इसके अलावा जो हमारा ऐप है इसमें अपलोड करवा देती हूँ, राइट। तो यहाँ से जा करके आप लोग उसको डाउनलोड करके इजीली पढ़ सकते हो, है ना। तो आप किसी का कंप्लेन नहीं आना चाहिए। वैसे मैंने सुना है, मतलब मैंने देखा है आप लोगों के कमेंट्स, कहते हो बीच में खड़े हो जाते हो कुछ दिखाई नहीं देता। वैसे तो मैं साइड में रहती हूँ, कभी-कभी बीच में आ जाती हूँ, राइट। तो पीडीएफ तो आप लोग को प्रोवाइड करती हूँ, वहाँ से देख लिया करो। आओ देखते हैं अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये तो हो गया ना। What does a debit balance in cash book represent, यानी कैश बुक का जो, सुनना बड़े ध्यान से, कैश बुक का जो डेबिट बैलेंस है ना वो क्या रिप्रेजेंट करता है भाई, तो वो क्या रिप्रेजेंट करता है जल्दी से सोच करके बचाओ बताओ। कैश बुक का डेबिट बैलेंस, कैश बुक का डेबिट बैलेंस यानी कि वो रिसीट साइड होता है ना, तो अगर रिसीट साइड ज्यादा है यानी कि वो तो हमारा फेवरेबल इनकम हो जाएगा। समझ आ रहा है आप लोगों को, मतलब फेवरेबल बैलेंस हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि the debit balance of the cash book represent bank balance as per cash book. बिल्कुल देखो भाई, आप सोचोगे आपने तो बोला कि आ, वो फेवरेबल बैलेंस को रिप्रेजेंट करेगा। यहाँ पे तो फेवरेबल लिखा ही नहीं है। अरे सुनो तो सही, देखो यहाँ पे क्या लिखा था कि what does the debit balance in cash book represent. Cash book का जो डेबिट बैलेंस है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, तो देखो क्या लिखा है, इसका आंसर अच्छे से पढ़ो। The debit balance of the cash book represent bank balance as per cash book, है ना। जो इसका डेबिट बैलेंस है कैश बुक का वो क्या रिप्रेजेंट करेगा, तो बैंक बैलेंस रिप्रेजेंट करेगा ना एज पर पासबुक। अगर आप पासबुक में देखोगे, जैसे मैंने बताया था कि दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, जैसे कैश बुक का डेबिट जो रहता है ना वो पासबुक का क्या रहता है प्यारे दोस्तों, क्रेडिट रहता है, है ना। मतलब यहाँ पे अगर क्रेडिट वाला अमाउंट ज्यादा आया पासबुक के अंदर तो वो हमारा बैंक बैलेंस यानी कि क्रेडिट बैलेंस क्या होता है, बैंक बैलेंस मतलब फेवरेबल बैलेंस, ठीक है। तो ऐसे करके आप इसको समझ सकते हैं, या फिर जो मैंने आपको अभी पीछे आंसर बताया था, अभी जो बोल करके बताया था वो भी लिखोगे तो भी चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन की। तो इसमें क्या है, ये तो जादू हो रहा है, अपने आप ही बढ़ता जा रहा है, बढ़ो मत भैया, हाँ <laughs> अपने आप ही बढ़ रहा है। चलो देखो seventh question, who prepares the bank reconciliation statement. Bank reconciliation statement को कौन प्रिपेयर करता है बताओ, तो जो प्रोपरिएटर होता है, जो मालिक होता है, जो अकाउंट होल्डर होता है, वही प्रिपेयर करता है बी आर एस को, ठीक है जी। फिर यहाँ पे अगला सवाल है कि what does debit balance in passbook represent. देखो पासबुक का डेबिट बैलेंस क्या रिप्रेजेंट करता है, तो वो हमारा बैंक ओवरड्राफ्ट रिप्रेजेंट करता है, सही बात है ना। अब मैं आप लोगों को बताती हूँ, जैसे यहाँ पर पासबुक की बात की गई है, लो भैया हमने यहाँ पे पासबुक बना दिया, ये इसका डेबिट बैलेंस, ये इसका क्रेडिट बैलेंस। कौन से बैलेंस की बात कर, की जा रही है, डेबिट बैलेंस की। तो देखो पासबुक में ये वाला साइड आप लोगों का पेमेंट साइड होता है, अगर पेमेंट हुआ, पैसा आपके अकाउंट से गया तो इधर लिखेंगे, और अगर पैसा आया, देखो ये रिसीट साइड होता है, हाँ, तो फिर यहाँ पे लिखेंगे, है ना, ऐसे करके होता है रिसीट साइड इधर, ठीक है। तो ये क्या शो कर रहा है बताना जरा, ये तो डेबिट बैलेंस को रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब आपने ज्यादा पैसे निकाले हैं और आपके अकाउंट में तो पैसा कम ही है, तो ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, बैंक ओवरड्राफ्ट को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे अगला सवाल आप लोगों के सामने, मिटो, हाँ मिटा लेने दो। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर नाइन कि on which side is interest on bank deposit recorded in passbook, यानी कि देखो किसके ऊपर इंटरेस्ट, तो बैंक डिपॉजिट के ऊपर है ना, bank deposit recorded in passbook. Passbook में वो किस साइड रिकॉर्ड होगा प्यारे दोस्तों, तो वो हमारा रिकॉर्ड हो जाएगा क्रेडिट साइड। आप बोलेंगे क्रेडिट साइड क्यों, तो पढ़ो ना यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे ये लिखा है इंटरेस्ट ऑन बैंक डिपॉजिट, यानी बैंक में जो आपने पैसे डिपॉजिट किए ना उसके ऊपर इंटरेस्ट आपको मिल रहा है, तो वो डेबिट होगा कि क्रेडिट होगा, आपको मिल रहा है यानी कि आपके अकाउंट में वो क्रेडिट होगा, इसीलिए हम उसको क्रेडिट साइड में दिखाएंगे पासबुक के, क्योंकि पैसा आया तो क्रेडिट साइड में जाता है पासबुक के, और अगर पैसा गया तो डेबिट साइड में आता है, ठीक है। इतनी बातें तो अच्छे से आप लोगों को याद रखनी ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये अपने आप क्यों बढ़ रहे हो भैया, मत बढ़ो। अगला सवाल कि why is bank reconciliation statement prepare. मुझे बताओ कि bank reconciliation statement को हम क्यों प्रिपेयर करते हैं? तो मैंने आप लोगों को बताया था, है ना। देखो हम यहाँ पे कुछ भी बैलेंस नहीं करते, बस यहाँ पे हम ये फाइंड करते हैं कि हमारा बैंक बैलेंस और जो हमारा कैश बुक का बैलेंस है, दोनों में हमें डिफरेंस क्यों देखने के लिए मिल रहा है, कौन कौन से ऐसे रीजन है जिनकी वजह से हम डिफरेंस दोनों में नोटिस कर रहे हैं, ठीक है। तो वो कारणों का पता लगाने के लिए हम क्या करते हैं, बीआरएस को प्रिपेयर करते हैं। सो द आंसर यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है, लिसन केयरफुली, कि bank reconciliation statement is prepare to explain the causes of disagreement between the balance shown by the cash book under the bank column and the balance shown in the passbook. समझ में आया दोनों का डिफरेंस पता लगाने के लिए कि क्यों दोनों का डिफरेंस अलग-अलग है, कैश बुक का कुछ और है, पासबुक का कुछ और है, ये तो गड़बड़ वाली बात हो गई है ना। आओ क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पर होता है कंप्लीट। अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर टू की। अब आप लोगों को क्या करना है, एक वर्ड में यहाँ पे उत्तर देना है, ठीक है। कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए, इन्हें पढ़ो और वन वर्ड में आंसर देना। चलो एक एक करके, बहुत ही सिंपल है। अगर आप सभी लोगों ने लेसन्स को अच्छे अच्छे से किया है तो ये सारे क्वेश्चंस के आंसर तो आपके चुटकियों के खेल है। देखिएगा, आओ देखते हैं। पहला सवाल, the account on which overdraft facility is allowed by bank. बताना जरा वो कौन सा अकाउंट है जिसमें ये वाली फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी, तो वो है आप लोगों का करंट अकाउंट, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे कि extract of ledger account of account holder in the books of bank, मतलब जो भी बैंकिंग ट्रांजेक्शन्स हो रहे हैं अकाउंट होल्डर का, वो बैंक के पास किस फॉर्म में रहता है, मतलब वो पासबुक में वो सारी चीज़ें रिकॉर्ड की जाती है ना, पासबुक में एंट्री की जाती है, अगर पैसा आया गया तो उसका उत्तर हो जाएगा आप लोगों का बैंक पासबुक, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे कि alpha numeric code that facilitates electronic fund transfer in India, तो कौन सा ऐसा कोड है बताना जरा, तो वो है आप लोगों का, आपने सुना होगा I F S C code, ठीक है, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है, इंडियन फिर फाइनेंशियल सिस्टम, और यहाँ पे कोड भी आएगा क्योंकि देखो आई फॉर होता है इंडियन, एफ फॉर होता है फाइनेंशियल, एस फॉर होता है आपका system and C for is code, ठीक है। एक मिनट मैं यहाँ पे ना लिख देती हूँ, ओके लिखो, इसके आगे ये आ जाएगा प्यारे दोस्तों कोड, ठीक है जी। हाँ इसको जरूर आप नोटिस मतलब नोट कर लेना, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं हम आगे। अगला यहाँ पे स्टेटमेंट है कि statement showing the causes of disagreement between balance of cash book and passbook, मतलब वो स्टेटमेंट जो कैश बुक और पासबुक के डिफरेंसेस को शो करता है, वो कौन सा स्टेटमेंट है, तो this is your B R S bank reconciliation statement, right. Next है debit balance in passbook. Passbook का डेबिट बैलेंस भाई क्या होगा, पासबुक का डेबिट बैलेंस ये तो निगेटिव बैलेंस है, यानी कि ओवरड्राफ्ट है, As per passbook. Okay, next है यहाँ पे अगर आपने ज़्यादा पैसा निकाल लिया, कम पैसा आया तो वो ओवरड्राफ्ट ही होगा ना। अगला यहाँ पे है कि a form which is filled for depositing cash और चेक इनटू बैंक, यानी कि वो फॉर्म जो हम फिल करते हैं जब हम, अ, बैंक के अंदर पैसे डिपॉजिट कर रहे हो या फिर हम चेक डिपॉजिट कर रहे हो, तब वो फॉर्म कौन सा होता है, पे इन स्लिप होता है, या फिर इसको आप डिपॉजिट स्लिप भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे कि left hand side of pay in slip, मतलब जो हमारा पे इन स्लिप होता है ना, उसका जो लेफ्ट हैंड साइड है स्टूडेंट्स, उसको क्या कहा जाता है, काउंटर फॉइल कहा जाता है। आप बोलेंगे ये कैसा होता है, दिखाना जरा, आओ भाई दिखा देते हैं आप लोगों को, है ना, चिंता वाली कोई बात नहीं। जो हम क्या करते हैं जब बैंक में डिपॉजिट करते हैं ना पैसों को, तो वो वाला जो पर-, पर्ची होता है ना, जो लेफ्ट साइड में होता है, उसको हम अपने पास रखते हैं, एक बैंक को डिपॉजिट कर देते हैं। देखो कुछ ऐसा होता है, बैंक वाले उधर साइन करके भी देते हैं। देखो भैया ये है पेन स्लिप, तो इसका लेफ्ट साइड बताना जरा कौन है, ये है राइट, ये है लेफ्ट। तो ये वाला जो स्लिप आपको दिखाई दे रहा है, this is called as counter foil, जो हमारे पास रहता है एंड ये जाता है हमारे बैंक अकाउंट में। बात समझ में आई? हाँ ऐसे समझो, ठीक। देखो आगे चल करके आप ये सारी चीज़ें करोगे, है ना, अभी धीरे धीरे बड़े हो रहे हो, धीरे धीरे जॉब, जॉब करोगे, उसके बाद पैसे कमाओगे, तो फिर पैसों को बैंक में रखोगे, तो जब आपको ये सारी चीज़ें पता रहेंगी कि कैसे बैंक को, बैंक में पैसे को डिपॉजिट किया जाता है, कैसे विड्रॉ किया जाता है, क्या-क्या सारी चीज़ें होती हैं, है ना, अ, तो ये सब चीज़ें आपको काम आएंगी। या फिर फ्यूचर में अगर आप बिजनेस कर रहे हो, कोई प्रोफेशन में जा रहे हो, वहाँ पे भी ये सारी चीज़ें हेल्प करेंगी, है ना। तो बस आपको ऐसे ही ये सब कुछ नहीं पढ़ाया जा रहा है, ये आपको फ्यूचर में अवश्य ही हेल्प करेगा। आइए अगला सवाल देखते हैं। Credit balance in cash book, cash book का क्रेडिट बैलेंस क्या शो करता है? उत्तर है यहाँ पे overdraft as per cash book. आप बोलेंगे कैसे? अरे मैंने बताया था, देखो ये हमारा मान लीजिए कैश बुक है, ठीक है, तो कैश बुक का debit side is receipt and इसका क्रेडिट साइड इज पेमेंट। तो देखो भैया यहाँ पे क्या लिखा है, क्रेडिट बैलेंस, यानी कि ये वाला बैलेंस, तो अगर पेमेंट वाला साइड ज़्यादा हो, ये वाला साइड कम हो, ठीक है, तो क्या होगा, ये वाला साइड ज़्यादा है मतलब हमने पेमेंट ज़्यादा किया है और हमें पैसा कम ही मिला है, तो ये ओवरड्राफ्ट को ही तो शो करेगा ना, ये तो अनफेवरेबल बैलेंस है। समझ आई बात? नेक्स्ट है a book maintain by trader to record banking transaction, यानी वो, अ, वो बुक जिसे ट्रेडर रिकॉर्ड करता है, यानी कि बिजनेसमैन रिकॉर्ड करता है फॉर बैंकिंग, मतलब बैंकिंग ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करने के लिए, तो this is called as cash book, है ना। कैश बुक में हम ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड करते हैं। नेक्स्ट है कि excess of bank deposits over withdrawals by businessman in, in bank current account, वो क्या होता है, वो आपका बैंक बैलेंस यानी कि फेवरेबल बैलेंस होता है। आप सोचेंगे ये आपने क्या पढ़ दिया, देखो भैया यहाँ पे पढ़ो क्या लिखा है, excess of bank deposit over withdrawal, मतलब जो बैंक डिपॉजिट है ना वो क्या है, ज्यादा है, जो बैंक विड्रॉवल है वो क्या है, कम है। अरे सिंपल सी बात है, इन्होंने बस घुमा करके बोल दिया है। देखो ये बैंक का क्या होता है, पेमेंट साइड होता है डेबिट वाला, एंड ये हमारा बैंक का क्या हो, देखो मैं यहाँ पे पासबुक की बात कर रही हूँ, ठीक है, हाँ पासबुक के रिगार्डिंग यहाँ पे बात चल रही है। ये हमारा रिसिप्ट साइड होता है। तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि एक्सेस ऑफ बैंक डिपॉजिट, यानी ये वाला जो साइड है ना, क्योंकि बैंक में जब पैसा डिपॉजिट करेंगे वो यहाँ पर जाएगा, बैंक से पैसे विड्रॉ किया तो वो यहाँ पर जाएगा। तो कौन सा वाला साइड ज़्यादा है, बैंक डिपॉजिट ज़्यादा है, विड्रॉल क्या है, कम है। तो बताना ज़रा ये क्या होता है, ये हमारा बैंक बैलेंस होता है, है ना, ये वाला साइड ज़्यादा बैंक बैलेंस यानी कि फेवरेबल बैलेंस होता है, समझे। हाँ, तो ऐसे करके थोड़ा दिमाग लगा करके समझा करो, एक ही चीज़ को ये लोग बार बार पूछेंगे पर थोड़ा सा घुमा घुमा करके पूछेंगे, है ना। तो हम भी किसी से कम नहीं, हमें तो सब आता है, हम, हम पता लगा लेंगे, ठीक है, कोई डरने वाली बात नहीं है। आओ अगला सवाल देखते हैं। Do you agree और disagree with the following statements. यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, आपको बताना है कि इनसे आप एग्री करते हो या फिर नहीं करते हो। आओ एक एक करके देखते हैं। सबसे पहला है the bank column of cash book represent bank account. सही बात है क्या? जो कैश बुक का बैंक कॉलम होता है क्या वो बैंक अकाउंट को रिप्रेजेंट करता है? जी बिल्कुल। देखो जैसे जो हमारा कैश बुक होता है इसके अंदर दो कॉलम्स हम जनरली बनाते हैं, एक तो कैश बुक के लिए, दूसरा मतलब एक तो कैश की रिकॉर्डिंग के लिए, दूसरा बैंक की रिकॉर्डिंग के लिए। तो जो भी, जो भी हमारे बैंकिंग ट्रांजेक्शन्स होते हैं उनको हम यहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे, और जो कैश के ट्रांजेक्शन्स होते हैं उनको हम यहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे। तो यहाँ पर क्या बोला है कि जो बैंक कॉलम है कैश बुक का, क्या वो बैंक अकाउंट को रिप्रेजेंट करता है? जी बिल्कुल, ये बैंक अकाउंट को ही रिप्रेजेंट करेगा। अगर हमारे बैंक अकाउंट में पैसा आया तो हम इसमें ही रिकॉर्ड करेंगे, बैंक अकाउंट से पैसा गया तो यहाँ पर ये जो बैंक कॉलम होगा ना उसमें हम इसकी रिकॉर्डिंग करेंगे, समझे। हम्म, नेक्स्ट है यहाँ पर आ, दूसरा, आओ, bank statement enables account holder to prepare bank reconciliation statement. बिल्कुल सही बात है। जो बैंक स्टेटमेंट है इसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, bank reconciliation statement बना सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल बना सकते हैं, क्योंकि उसमें भी सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन दी रहेंगी ना कि कितना पैसा आया कितना पैसा गया, तो उसकी मदद से भी हम bank reconciliation statement बना सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट है यहाँ पर ये cheque issued for payment but not presented to bank appears in cash book only. देखो यहाँ पे क्या लिखा है कि चेक हमने इशू कर दिया पेमेंट के लिए, ठीक है, हम्म, हमने चेक इशू कर दिया पेमेंट के लिए, बट वो जो सामने वाला पर्सन है जिसको भी हमने चेक दिया था उसने ना हमारे बैंक में रिप्रेजेंट नहीं किया उसको, मतलब प्रेजेंट नहीं किया। जब वो बैंक के पास जाकर के बोलेगा कि अरे बैंक भैया ये देखो मेरे पास चेक है, आप इतने पैसे दे दो मुझे, आ, आपका जो अकाउंट होल्डर है उसने साइन करके दिया, ऐसे करके जब वो बोलेगा तब तो बैंक, बैंक वाले उसको पैसा देंगे। अब अगर उसने कुछ बोला ही नहीं, चेक को अपने पास ही रख लिया, तो बैंक थोड़े ना अंतर्यामी है कि इतने नाम से चेक कटा हुआ है चलो इसके अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं, ऐसा तो होगा नहीं, है ना। तो यहाँ पर क्या बोला गया है, सुनेंगे सब लोग ध्यान से, कि जो चेक इशूड किया गया है पेमेंट के लिए, लेकिन उसको बैंक में ये प्रेजेंट नहीं किया गया, ठीक है, टाइम पे उसको पेमेंट प्रेजेंट नहीं किया गया, तो वो कहाँ पे अपीयर्स होगा, कहाँ पे दिखाई देगा, तो वो बस कैश बुक में दिखाई देगा, है ना। क्योंकि जब हमने चेक इशू किया तो कैश बुक, मतलब कैश बुक से बैलेंस को हमने घटा दिया, लेकिन बैंक वाले ने तो कुछ किया ही नहीं, क्योंकि बैंक के सामने वो चेक गया ही नहीं, जब तक जाएगा नहीं तब तक बैंक से पैसा कैसे कटेगा, राइट। तो इसीलिए वो बस कैश बुक में ही दिखाई देता है, बिल्कुल सही बात है, वो बस कैश बुक में ही आएगा, ठीक है।
नेक्स्ट है यहाँ पे bank reconciliation statement is prepared only during the year end. क्या सही बात है? गलत बात हो गई। आप लोगों ने ही देखा था प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स में हम लोग क्या करते थे, bank reconciliation statement को तो हर महीने बनाया करते थे। यहाँ पर कह रही है खाली बस साल में बनाया जाता है एक बार, नहीं गलत, डिसएग्री, ठीक है, डिसएग्री, वी, आ, मतलब हम डिसएग्री करते हैं विद दिस स्टेटमेंट। नेक्स्ट है यहाँ पे कि bank reconciliation statement similar to bank statement, हम्म, ऐसा होता है क्या? नहीं। क्या bank reconciliation statement bank statement के जैसा होता है? नहीं होता है। bank reconciliation statement अलग है। मैंने बार बार बोला है कि इसमें हम डिफरेंसेस बताते हैं, जबकि बैंक स्टेटमेंट में तो पूरा बैंकिंग का पूरा, अ, लेखा जोखा रहेगा, कितना पैसा आया, कितना पैसा गया, कब गया, कहाँ गया, ये सारी चीजें, है ना। नेक्स्ट है यहाँ पे कि bank balance as per cash book is always equal to bank balance as per passbook. ऐसा होता है क्या भैया? नहीं होता, नहीं होता, नहीं होता। यहाँ पर क्या बोला कि जो बैंक बैलेंस है as per cash book, pass as per cash book, cash book है ना, ठीक है, और ये हमेशा इक्वल होता है bank balance as per passbook. सही में इक्वल होता है? नहीं, कभी-कभी डिफरेंसेस भी देखने के लिए मिलते हैं और वो डिफरेंसेस के कारण ही तो bank reconciliation statement बनाया जा रहा है। अगर ये हमेशा इक्वल आते हैं तो इसकी हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ती, ये वाला चैप्टर हम पढ़ते ही नहीं। अब यहाँ पर डिफरेंसेस देखने के लिए मिलते हैं, इसलिए तो ये चैप्टर हमको पढ़ना पड़ रहा है, समझे। तो इस स्टेटमेंट के साथ भी हम नहीं चलेंगे, ये डिसएग्री कर देंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे सेवेंथ वन कि <coughs> bank advice is sent by the businessman to bank. बताओ भाई, ये जो बैंक एडवाइस है क्या ये बिजनेसमैन टू बैंक के पास भेजा जाता है? नहीं, ये बैंक एडवाइस है तो बैंक वाले बिजनेसमैन को भेजेंगे ना, तो इससे भी हम डिसएग्री करते हैं, ये भी गलत है। नेक्स्ट है कि pay slip is use for deposit, uh, depositing cheque into bank. बिल्कुल वी, uh, मतलब हम इससे एग्री करते हैं, है ना, हम इसके साथ हैं, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे कि difference in cash book balance and passbook balance में arise due to errors committed while recording. बिल्कुल सही है, है ना। देखो ये जो डिफरेंस है कैश बुक और बैंक पासबुक के बैलेंस का, वो क्यों होता है? क्योंकि कुछ ना कुछ गड़बड़ियाँ हो जाती है, कुछ ना कुछ गलतियाँ हो जाती हैं, अ, रिकॉर्डिंग करते टाइम पे, इसीलिए ये, अ, मतलब ये जो है आया, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर कि payment and receipt of cash through internet banking generates automatic proof. बिल्कुल सही है। अगर आप ऑनलाइन कोई भी पेमेंट कर रहे हो या फिर किसी को पैसा दे रहे हो, पैसा निकाल रहे हो, तो क्या होगा, वहाँ पे ऑटोमेटिक प्रूफ हो जाता है, ठीक है। आप देखिएगा अगर आप ऑनलाइन कुछ भी पैसा भेजते हो या फिर पैसा लेते हो ना, तो वहाँ पे ऑटोमेटिकली वहाँ पे दिखाएगा कि इतना पैसा इस तारीख को आपके अकाउंट से गया था, मतलब पूरे, पूरा उसका हिस्ट्री आप निकाल सकते हो, ठीक है जी। तो ये ऑनलाइन का फ़ायदा होता है इंटरनेट बैंकिंग का, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर, चलो क्वेश्चन नंबर, कौन सा क्वेश्चन हमने देखा, क्वेश्चन नंबर थ्री देखा। अभी हमें दो और क्वेश्चंस देखने हैं, फोर देखेंगे, फिफ्थ देखेंगे, उसके बाद ये लेक्चर को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। अगला यहाँ पे सवाल है कि select the most appropriate alternative from those given and rewrite the statements following statements. पहला है यहाँ पर, देखो मैंने डायरेक्टली पूरा आंसर्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, पर don't worry मैं आपको हर एक चीज़ एक्सप्लेन करके दूँगी, है ना, तो चिंता वाली कोई बात नहीं है कि लिख लिए हो तो एक्सप्लेन नहीं करोगे, पक्का एक्सप्लेन करूँगी, ठीक है।
अगला यहाँ पे मतलब पहला स्टेटमेंट क्या दिया है कि overdraft means credit balance of cash book. क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही है। देखो कैश बुक का, कैश बुक का क्रेडिट बैलेंस क्या बताएगा? देखो कैश बुक में ये वाला साइड पेमेंट होता है, तो अगर ये क्रेडिट बैलेंस है यानी कि ये वाला, ये वाला साइड ज्यादा है, तो ये क्या रिप्रेजेंट करेगा? ओवरड्राफ्ट को ही तो दिखाएगा ना। तो this is the right statement. समझ में आया? अगर यहाँ पे डेबिट होते तब तो ये गलत बात हो जाती, ओके, डेबिट होता तो। नेक्स्ट है यहाँ पे कि when a cheque is deposited and collected by bank passbook is credited. देखो यहाँ पे क्या लिखा है कि when a cheque is deposited, मतलब हम क्या करते हैं जब चेक को डिपॉजिट करते हैं एंड कलेक्टेड बाय बैंक, और जब बैंक उसको कलेक्ट कर लेता है तो पासबुक में क्या किया जाता है बताना जरा, डेबिट करोगे क्या? अगर बैंक वाले के, बैंक वाले ने पैसों को कलेक्ट कर लिया तो हमारे अकाउंट में पैसे आए हैं, पैसे आए हैं, इसके लिए हम क्रेडिट करेंगे, क्रेडिट, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर कि A dash statement is a summary of financial transaction that takes place over a period of time on a bank account. तो बताओ यहाँ पर क्या आएगा? तो यहाँ पर आएगा प्यारे दोस्तों बैंक स्टेटमेंट। यही तो सारी चीजें रिप्रेजेंट करता है। अगला यहाँ पे है कि debiting an entry in cash book increases cash balance, यानी कि अगर हम कैश बुक में कोई भी एंट्री क्या करते हैं, डेबिट करते हैं, तो वो क्या करेगा, हमारे कैश बैलेंस को बढ़ाएगा ना, क्योंकि पैसा जब आता है तो हम लोग कैश बुक के डेबिट में ही रिकॉर्ड करते हैं। समझ आ रहे हैं? नेक्स्ट है यहाँ पे कि bank reconciliation statement is prepared by, हमें पता है बिजनेसमैन है ना, बैंक थोड़े ना उसको बनाएगा। Bank balance as per passbook means, मतलब पासबुक के हिसाब से बैंक बैलेंस का मतलब क्या होता है भाई, क्रेडिट बैलेंस ऑफ पासबुक होता है, है ना। फिर नेक्स्ट है कि bank gives overdraft facility to, किसको देते हैं, करंट अकाउंट होल्डर को देते हैं। देखो ये कितनी बार आ रही है, हमारे सब्सिडरी बुक्स वाले चैप्टर में भी आया था और क्लास ट्वेल्थ में भी आएगा, तो आप सोच सकते हो कि ये कितना इंपॉर्टेंट है। इसीलिए हाँ पढ़ते जाओ, याद करते जाओ, बार बार आ रहे हैं, अब तो आपको याद हो भी गया होगा मेरे ख्याल से। अगला यहाँ पर है <coughs> debit balance as per cash book is known as, यानी कि कैश बुक का डेबिट बैलेंस क्या होता है बताओ। कैश बुक का debit balance is favourable balance मैंने बताया था, और कैश बुक का क्रेडिट बैलेंस अनफेवरेबल बैलेंस होता है। सारी चीजें मैंने बताई हुई हैं, अगर आपने ध्यान से लेक्चर्स देखे होंगे तो यहाँ से सारे क्वेश्चंस आपके बन रहे होंगे। अगला यहाँ पर सवाल है कि when extract of cash book and passbook are given for uncommon periods. लो भाई, जो लास्ट में हमने प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर वन और टू किया था उनसे सवाल यहाँ पे पूछ लिए गए हैं। देखो जब आपको कैश बुक और पासबुक अनकॉमन पीरियड का दिया हो, यानी पासबुक है किसी और महीने का, कैश बुक है किसी और महीने का, तो इस कंडीशन में हमें क्या करना, करना होता है, only you we have to consider common items. जो भी कॉमन आइटम्स होते हैं बस उन्हें ही हमें कंसिडर करना होता है for preparing bank reconciliation statement. बात समझ में आई? और अगर सेम पीरियड का दिया होता, देखो when extract of cash book and passbook are given for common period. लो भैया अगर कॉमन पीरियड का दिया हो तब तब अनकॉमन आइटम्स को हम कंसिडर करते हैं, ठीक है। ये भी हमने देखा था, बहुत अच्छे से देखा था, भूल गए होंगे तो एक बार वापस से रिवाइज कर लो। अगर अनकॉमन दिया है तो ओनली कॉमन आइटम्स, अगर कॉमन पीरियड का दिया है तो अनकॉमन आइटम्स को हमें कंसिडर करना होता है, राइट। नेक्स्ट, अब बारी है फिफ्थ क्वेश्चन की, कंप्लीट द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। अब इसमें कितने दस क्वेश्चंस हैं, हाँ बस थोड़ा सा और फिर उसके बाद खत्म करेंगे। देखो यहाँ पे अगला, एक अगला नहीं है एक्चुअली क्वेश्चन नंबर वन है। इसमें क्या लिखा है कि payments credited in cash book, यानी कि जो कैश बुक है, सुनेंगे सब लोग ध्यान से, अगर वहां पे जो पेमेंट्स है, राइट, तो वो, वो जो मतलब देखो कैश बुक में अगर हम कोई पेमेंट करते हैं उसको क्रेडिट करते हैं तो पासबुक में वो क्या होता है भाई, डेबिट होता है, है ना, दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, बताया था मैंने आप सभी लोगों को। फिर यहाँ पे दूसरा सवाल है कि while preparing bank reconciliation statement only bank column of cash book is considered. बिल्कुल राइट है, जब हम bank reconciliation statement बनाते हैं तो कैश बुक का जो बैंक कॉलम होता है बस हम उसी का यूज करते हैं, हमें कैश, कैश कॉलम से कोई मतलब नहीं है क्योंकि वो तो सारे कैश ट्रांजेक्शन है, यहाँ पे हम ओनली बैंक की बात कर रहे हैं, राइट। नेक्स्ट है कि cheque issue to creditors appear first in cash book, यानी कि जब हम क्रेडिटर्स को चेक इशू करते हैं तो उस टाइम पे सबसे पहले वो कहाँ पे दिखाया जाता है, कैश बुक में दिखाया जाता है, क्योंकि ये चेक कौन इशू कर रहा है, बिजनेसमैन। अब बिजनेसमैन इशू कर रहा है तो तुरंत के तुरंत अपने कैश बुक अकाउंट में, मतलब कैश बुक में रिकॉर्डिंग कर देगा, है ना। तो ये पहले कहाँ पे रिकॉर्ड होता है भाई, कैश बुक में रिकॉर्ड होता है। ओके, नेक्स्ट है फोर्थ वन, यहाँ पर क्या है देखिएगा, A statement showing the reasons for difference in cash book balance and passbook balance is known as, क्या कहा जाता है उसको, bank reconciliation statement कहा जाता है, जो दोनों के डिफरेंसेस का कारण बताएगा कि क्यों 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 ये सारे डिफरेंसेस हो रहे हैं, इसमें रिकॉर्ड हुआ इसमें नहीं हुआ, वो सारी चीजें यही तो बताता है bank reconciliation statement. अगला है कि overcast on receipt side of passbook means, चलो मैं इसको छुपाती हूँ, ठीक है। अब जब से आप देख देख करके बोल रहे हो, अब बिना देखे बोलेंगे, थोड़ा लॉजिक से सोचो। हाँ वैसे तो कई बच्चों ने देख भी लिया होगा, कोई बात नहीं। देखो क्या लिखा है, overcast on receipt side of passbook. देखो पासबुक का रिसीट साइड कहाँ पर होता है, ये वाला साइड, क्रेडिट वाला। तो अगर ये ओवरकास्ट हुआ है, देखो एक तो अंडरकास्ट होता है, दूसरा ओवरकास्ट होता है। ओवरकास्ट मतलब हम लोगों ने ज़्यादा रिकॉर्डिंग कर दी है, ठीक है। तो अगर ये वाले साइड में हमने ज़्यादा रिकॉर्डिंग कर दी है तो जो हमारा बैंक बैलेंस है, पासबुक का बैंक बैलेंस, वो तो बढ़ा हुआ दिखाई देगा ना। तो वही है कि passbook means increases in passbook balance. यहाँ पे क्या होगा, जो पासबुक का बैलेंस है वो इंक्रीज होगा। ओके, छठा है कि online transfer made to our creditors appear on the payment credit side of cash book. सुनो यहाँ पे क्या लिखा है कि online transfer made to our creditors, यानी जो हमारे क्रेडिटर्स हैं, क्रेडिटर्स मतलब क्या होता है, जिनको हमें पैसे देने हैं। तो अगर हम वहां पे क्या कर रहे हैं, मतलब ऑनलाइन ट्रांसफर कर दे रहे हैं, ठीक है, तो ये कहाँ पे दिखाएगा, तो ये हमारे कैश बुक के पेमेंट साइड में दिखाएगा, यानी कि वो क्रेडिट साइड में दिखाएगा, बिल्कुल है ना। कैश बुक का क्रेडिट साइड पेमेंट साइड होता है तो वो वहां पर दिखाएगा। पेमेंट क्रेडिट दोनों एक साथ लिख दिया चलेगा, कोई बात नहीं। नेक्स्ट है यहाँ पे कि कोई एक ही लिखते ना, या फिर बस पेमेंट साइड लिखते तो भी चलता, क्रेडिट साइड लिखते तो भी चलता, और साथ में लिख दिया तो भी ठीक है।
नेक्स्ट है यहाँ पे कि interest on overdraft charge by bank is debited in passbook. सही बात है ना। देखो इंटरेस्ट ऑन ओवरड्राफ्ट, ओवरड्राफ्ट के ऊपर इंटरेस्ट बैंक चार्ज करती है, तो ये क्या होगा, आपके अकाउंट में से पैसे कटेंगे ना, और पैसे कटेंगे तो क्या होगा, डेबिट होगा, ठीक है। अगला, normally the cash book shows debit balance and passbook shows credit balance. मतलब जनरली क्या होता है, जनरली अगर देखा जाए मोस्ट ऑफ द केसेस में कि जो हमारा कैश बुक है और जो हमारा पासबुक है, ये हमेशा क्या करते हैं, मतलब देखो पासबुक, हाँ पासबुक जो है वो जनरली डेबिट बैलेंस को शो करता है, जबकि ये कैश बुक की मैं बात कर रही थी, and passbook generally credit balance को शो करता है, मतलब फेवरेबल बैलेंस को, ठीक है, दोनों के दोनों। The form filled for withdrawing cash from bank is known as withdrawal slip, पता है हम लोगों को। A businessman can update his records on receiving bank advice, है ना, बैंक एडवाइस के थ्रू उसको पता चलता है कि आपके अकाउंट में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने पांच क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं प्यारे प्यारे दोस्तों। अभी जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं उनको हम कब देखेंगे, हाँ बिल्कुल अगले लेक्चर में देखेंगे, यानी कि लेक्चर नंबर 14 में। तो इस चैप्टर का एक और लेक्चर आएगा जो आपका, अ, लास्ट, मतलब लास्ट वीडियो होगा, उसके बाद ये चैप्टर आपका फाइनली कंप्लीट हो जाएगा मेरी तरफ से। और सही बता रही हूँ, जो भी, अ, ये 14 के 14 लेक्चर्स को देख लेगा ना, आप ना बीआरएस में मास्टर बन जाओगे, मतलब फिर आपको कहीं पे, अ, मतलब प्रॉब्लम होगी नहीं, कभी भी आया बीआरएस का क्वेश्चन आप उसको जरूर सॉल्व कर पाओगे, ये मेरी गारंटी है, क्योंकि मैंने इस हिसाब से आप लोगों को सिखाया है, ठीक है। वैसे मैं बहुत ज़्यादा अपनी तारीफ नहीं कर रही हूँ, पर मैंने क्वेश्चंस देखे हैं, आगे के लेवल वाले भी क्वेश्चंस देखे हैं, तो उसी हिसाब से मैं देख करके बता रही हूँ, ठीक है। बाकी अगर आप लोगों ने सारे, सारे लेक्चर्स अटेंड किए होंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा, राइट। चलो ठीक है, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, ध्यान रखिएगा अपना, ओके। चलो सभी को नमस्ते।